सूर्यकुमार यादव की कप्तानी वाली टीम India ने Australia के खिलाफ दूसरे टू जीरो में अपनी उस लय को बरकरार रखा। उपकप्तान rituraj gaikwad को नाथन एलिस ने पवेलियन की राह दिखाई। गायकवाड़ ने 43 गेंदों में तीन चौके और दो छक्कों की मदद से अट्ठावन रनों की पारी खेली। rituraj gaikwad और यशस्वी jaiswal ने पहले विकेट के लिए 35 गेंदों में 77 रनों की ताबड़तोड़ साझेदारी की, जिसका अंत छठे ओवर की पांचवीं गेंद पर jaiswal के विकेट से हुआ। बाएं हाथ के ओपनर को नाथन एलिस ने चलता किया। यशस्वी 25 गेंदों में 9 चौके और दो छक्कों की मदद से तिरपन रन बनाकर पवेलियन लौटे। इस दौरान उनका बैटिंग स्ट्राइक रेट 212 का रहा। भारत के दूसरे विकेट का पतन ishan kishan के रूप में हुआ, जो 32 गेंदों में तीन चौके और चार छक्कों की मदद से बावन रन बनाकर आउट हुए। विकेट गंवाने से पहले ishan kishan ने rituraj gaikwad के साथ मिलकर दूसरे विकेट के लिए सत्तासी, अट्ठावन गेंद रनों की ताबड़तोड़ साझेदारी की। रिंकू सिंह और तिलक वर्मा नाबाद लौटे। रिंकू सिंह ने नौ गेंदों में चार चौके और दो छक्कों की मदद से इकतीस रनों की नाबाद पारी खेली और तिलक वर्मा दो गेंदों में एक छक्के की मदद से सात रनों पर नाबाद रहे। Thank you for watching this video. Also subscribe.